हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। मेरा नाम है दिनेश और आप देख रहे हैं koundal views यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज आपके लिए बहुत बड़ी अपडेट लेके आया हूं मैं। Staff Selection Commission की तरफ से कांस्टेबल जीडी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। उसके ऊपर कंप्लीट डिटेल में हम बात करने वाले हैं। एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, फॉर्म को अप्लाई कैसे करना है, टोटल कितनी वैकेंसीज रिलीज की गई हैं। तो आप सब काफ़ी टाइम से इसका वेट कर रहे थे, तो आज इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। तो कंप्लीट डिटेल में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक वॉच करें और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। डेली ऐसी लेटेस्ट जॉब अपडेट आपको प्रोवाइड की जाती हैं इस चैनल पर ऑफिशियल नोटिस के साथ में। तो इसी के साथ में करते हैं वीडियो को शुरू। तो फ्रेंड्स, बात करें ऑफिशियल नोटिस की, तो आप यहां पे देख सकते हैं ये SSC Staff Selection Commission की तरफ से निकाला गया ऑफिशियल नोटिस है। इसका ऑफिशियल नोटिस आप इनकी Official Website पर भी जाकर भी डाउनलोड कर सकते हैं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से जाके भी इसका ऑफिशियल नोटिस आप डाउनलोड कर सकते हैं। बात करें यहाँ पे वैकेंसीज के बारे में, तो यहाँ पे जो आपकी वैकेंसी रिलीज़ की गई हैं वो आपकी कांस्टेबल जीडी की की गई हैं, जो कि आपकी सीएपीएफ में एनआईए, आपकी एसएसबी, उसके बाद आपका riflesman GD Assam rifle examination 2021 के लिए रिलीज़ की गई हैं। इसमें जो आपकी स्टार्टिंग डेट रहेगी ऑनलाइन एप्लीकेशन की वो आपकी सतारह सात दो हज़ार इक्कीस रहेगी। लास्ट डेट इसमें रहने वाली है इकतीस आठ दो हज़ार इक्कीस, जो कि आपकी ऑनलाइन एप्लीकेशन की रहेगी। लास्ट डेट जो आपकी मेकिंग ऑनलाइन फीस पेमेंट की रहेगी वो आपकी दो नौ दो हज़ार इक्कीस रहेगी। उसके बाद में लास्ट डेट जो आपकी रहेगी time of generation of offline challan की, तो वो आपकी रहेगी चार नौ दो हज़ार इक्कीस। और लास्ट डेट जो आपकी पेमेंट थ्रू चलान की रहेगी वो आपकी रहेगी सात नौ दो हज़ार इक्कीस। तो ये सभी आप देख सकते हैं, मैंने सभी डेट आपको यहाँ पे बता दी हैं। उसके अलावा बात करें जो आपका सीबीटी टायर वन लिया जाएगा वो आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा बाद में। तो यहाँ पे सारी डिटेल्स आपको मैंने बता दी हैं। उसके बाद में बात करें यहाँ पे वैकेंसीज के बारे में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपको पे स्केल दिया जाएगा वो आपको पे स्केल लेवल थ्री का दिया जाएगा, इक्कीस सात सौ से लेके उनहत्तर हज़ार एक सौ तक। उसके अलावा वैकेंसीज की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा आपके लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं। यहाँ पे बीएसएफ में टोटल वैकेंसीज की बात करें तो आपकी यहाँ पे सेवन फाइव फोर फाइव वैकेंसी निकाली गई हैं। सीआईएसएफ में आपकी एट फोर सिक्स फोर आपकी निकाली गई हैं। उसके अलावा सीआरपीएफ में आपकी कोई वैकेंसी नहीं निकाली गई है। एंड आपकी एसएसबी में थ्री एट जीरो सिक्स वैकेंसीज हैं। आईटीबीपी में आपकी वन फोर थ्री वन वैकेंसी हैं। एआर में आपकी 3785 वैकेंसीज हैं। उसके अलावा एसएसएफ में आपकी 240 वैकेंसीज निकाली गई हैं। टोटल वैकेंसीज की बात करें तो पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर वैकेंसीज आपको यहाँ पे निकाली गई हैं। तो काफ़ी अच्छी वैकेंसीज आपके लिए रहने वाली हैं। उसके अलावा बात करें यहाँ पर आपके एज लिमिट की, तो यहाँ पे जो आपकी एज लिमिट रहने वाली है वो मिनिमम 18 इयर्स रहेगी एंड मैक्सिमम आपकी 23 इयर्स यहाँ पे रहेगी। उसके अलावा आपको जो रिलैक्सेशन दी जाएगी एस सी एस टी के लिए 5 इयर्स की दी जाएगी, ओबीसी के लिए 3 इयर्स की दी जाएगी, एक्स सर्विसमैन के लिए 3 इयर्स की दी जाएगी। उसके अलावा बात करें यहाँ पे childrens and dependents of victims के लिए 5 इयर्स की रहने वाली है। Childrens and dependent of victim killed in 1984 में आपकी जो रहे हैं उनके लिए 8 इयर्स की यहाँ पे रहेगी। बात करें यहाँ पे चिल्ड्रन ऑफ डिपेंडेंट विक्टिम जो कि आपके 1984 में आपके रहे हैं उनके लिए 10 इयर्स की रहेगी, जो कि आपकी कम्युनल रेट्स ऑफ 2002 की इन गुजरात में एस सी एस टी वाले थे उनके लिए 10 इयर्स की यहाँ पे रहेगी। उसके आगे हम यहाँ पर बात करें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, अगर आपने टेंथ पास कर ली है तो आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर टेंथ क्लास आपका पास होना चाहिए। उसके अलावा बात करें यहाँ पर तो यहाँ पे सारी डिटेल्स आपको दी गई हैं, आप इसको पढ़ सकते हैं। बात करें यहाँ पर आपके सर्टिफिकेट की, अगर आपके पास N C C C certificate है तो आपको 5% ऑफ मार्क्स जो एग्जामिनेशन में दिए जाएंगे। N C C B certificate के लिए 3% marks, N C C A certificate के लिए आपके 2% मार्क्स आपको दिए जाएंगे। उसके अलावा बात करें फॉर्म को अप्लाई करने की, तो अप्लाई करने के लिए आपको उनकी Official Website पर जाकर फॉर्म को अप्लाई करना पड़ेगा। आगे आपको पूरा प्रोसीजर बता दूंगा मैं कैसे कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है। फिलहाल आप यहाँ पे देख लें, आपको इसके Official Website के थ्रू ही फॉर्म को अप्लाई करना पड़ेगा, जिसकी कि लास्ट डेट आपकी रहेगी 31/8/2021। उससे पहले पहले आप फॉर्म को अप्लाई कर लें जो भी एलिजिबल कैंडिडेट हैं। आगे बात करें यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस की, तो यहाँ पे जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस रहने वाली है वो आपकी हंड्रेड रुपीज़ रहेगी। उसके अलावा बात करें यहाँ पर वुमेन कैंडिडेट्स के लिए एंड आपकी scheduled caste, scheduled tribe, ex serviceman candidate के लिए यहाँ पे कोई भी फीस नहीं रहेगी। उसके अलावा बात करें ऑनलाइन फ़ीस की डेट जो रहेगी वो आपकी 2/9/2021 रहेगी और जो बैंक चालान की आपकी डेट रहेगी वो आपकी 7/9/2021 रहेगी लास्ट डेट। तो सारी डेट्स आप यहाँ पे देख सकते हैं, इंपॉर्टेंट डेट्स जो है वो आप ध्यान में रखें। उसके अलावा बात करें यहाँ पे सेंटर ऑफ एग्जामिनेशंस की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डिफरेंट स्टेट्स में आपके सेंटर्स हैं। तो यहाँ पे सभी सेंटर्स के नाम दिए गए हैं, आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं कौन कौन से रीजन में कहाँ पे सेंटर हैं इसके। तो यहाँ पे सेंटर कोड भी आपको दिया गया है साथ में, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो भी स्टेट से आप अप्लाई कर रहे हैं उस स्टेट का आपको यहाँ पे सेंटर कोड दिया गया है, सेंटर भी आपको यहाँ पे दिए गए हैं। आगे हम यहाँ पे बात करें स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की, तो स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन जो आपकी यहाँ पे रहने वाली है सीबीटी बेस यहाँ पे रहेगी। उसके अलावा 100 क्वेश्चन आपको यहाँ पे आएंगे, 100 क्वेश्चन आपके 100 मार्क्स के यहाँ पे रहने वाले हैं, जिसमें से पार्ट ए में जो आपको आएगा जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग आएगा, 25 क्वेश्चंस आपके रहेंगे 25 मार्क्स के। General knowledge and general awareness के 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के। उसके अलावा एलिमेंट्री मैथमेटिक्स आएगा 25 मार्क्स का एंड आपका उसके बाद हिंदी एंड इंग्लिश के आपके 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 25 मार्क्स के। 90 मिनट का आपका ड्यूरेशन रहेगा। उसके अलावा इसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी, 0.25 मार्क्स आपके काटे जाएंगे ईच आपके रॉन्ग आंसर के। तो आप यहाँ पे इसको पढ़ सकते हैं, बाकी डिटेल्स में आपको यहाँ पे दिए गए हैं। उसके अलावा बात करें तो उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेबस भी इसका दिया गया है जनरल इंटेलिजेंस का। उसके अलावा आपका जनरल नॉलेज का सिलेबस आपको यहाँ पे दिए गए हैं, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स का, इंग्लिश एंड हिंदी का। उसके अलावा आपका यहाँ पे फिजिकल फिटनेस टेस्ट भी आपका लिया जाएगा, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट आपका जो रहेगा इसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी का फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट जो आपका यहाँ पे रहने वाला है, जिसमें मेल के लिए 5 किलोमीटर 24 मिनट में यहाँ पे करनी पड़ेगी। उसके अलावा फीमेल कैंडिडेट के लिए 1.6 किलोमीटर आपकी 8.12 मिनट में आपकी करनी पड़ेगी। उसके अलावा बात करें तो 1.6 किलोमीटर जो आपको रन करना पड़ेगा वो आपका साढ़े छः मिनट में रहेगा एंड आपका फीमेल के लिए 800 मीटर आपका रहेगा, उसमें आपके 4 मिनट में कवर करना पड़ेगा। ये आपका रहेगा लद्दाख रीजन वाले कैंडिडेट के लिए एंड ऊपर वाला जो रहेगा वो आपका अदर देन लद्दाख के कैंडिडेट के लिए यहाँ पे रहने वाला है। तो उसके अलावा बात करें फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट की, जिसमें कि आपकी हाइट रहेगी मेल के लिए 170 सेंटीमीटर एंड आपकी फीमेल के लिए 150 सेंटीमीटर आपकी रहने वाली है। उसके अलावा बात करें यहाँ पे जो रिलैक्सेशन दी जाएगी वो आपकी यहाँ पे दी गई है। उसके अलावा बात करें यहाँ पे चेस्ट की, तो चेस्ट आपकी जो अनएक्सपेंडेड रहेगी 80 सेंटीमीटर रहेगी, 5 सेंटीमीटर आपकी एक्सपेंड करके होनी चाहिए। उसके अलावा बात करें यहाँ पर तो आप यहाँ पे देख सकते हैं उसके लिए आपकी रिलैक्सेशन जो रहेगी वो आपकी अनएक्सपेंडेड सेंटीमीटर में आपकी जिन कैटेगरी के लिए ये रहेगी। उसके अलावा मिनिमम आपकी एक्सपेंशन जो रहेगी वो आपकी यहाँ पे दी गई है। बात करें यहाँ पर आपके वेट की, तो यहाँ पे जो आपका वेट रहेगा वो आपका हाइट के प्रोपोर्शनेट रहेगा। उसके अलावा बात करें मेडिकल एग्जामिनेशन की, तो आपका मेडिकल एग्जामिनेशन भी यहाँ पे कंडक्ट करवाया जाएगा। यहाँ पे सारी डिटेल्स उसकी दी गई हैं। उसके अलावा बात करें यहाँ पर तो यहाँ पे सारे डिटेल्स आपको दी गई हैं। मोड ऑफ सिलेक्शन जो आपका रहेगा वो आपका आपको मैंने बता दिया है, आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन के ऊपर रहेगा। उसके बाद आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट लिए जाएगा, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट लिए जाएगा, उसके बाद आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा एंड फिर आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की जाएगी, उसके बेस पर आपकी सिलेक्शन की जाएगी। उसके अलावा आपको कोई भी हेल्प चाहिए हो, फॉर्म को अप्लाई करने में कोई परेशानी हो तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे सारे नंबर्स दिए गए हैं, यहाँ पे अलग अलग रीज़न के लिए फ़ोन नंबर दिए गए हैं, तो आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट करके पूछ सकते हैं। आगे हम यहाँ पे बात करें तो आपको फर्स्ट टाइम जो वन टाइम रजिस्ट्रेशन करनी पड़ेगी, उसके बाद आपको फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। उसके लिए सारे डिटेल्स यहाँ पे दी गई हैं। आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन कैसे करनी है तो आपको मैं यहाँ पे बता देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पर दिए गए हैं, आपको यहाँ पे आधार नंबर डालना है। उसके बाद में आपको यहाँ पे वेरीफाई आधार करना है, आपकी यहाँ पे वोटर आईडी है तो वो डालनी है। उसके बाद आपको आईडी नंबर उसका डालना है, नेम डालना है, नेम आपको वेरीफाई करना है, उसके बाद में आपको फादर नेम डालना है, उसके बाद में आपका यहाँ पे सारे डिटेल्स आपको डालने के बाद में ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद में आपको इसको सेव कर देना है यहाँ से पूरी डिटेल्स के बाद में। उसके बाद में जो आपका सेकंड यहाँ पर आएगा जिसमें आपकी एडिशनल कॉन्टैक्ट डिटेल्स आएगी, आपको इसको फिलअप कर लेना है। पूरा प्रोसीजर आपको यहाँ पे दिए गए हैं इस फॉर्म में कैसे कैसे आपको अप्लाई करना है। डिक्लेरेशन को आपको यहाँ पे I agree पे टिक कर देना है। उसके बाद में आपको यहाँ पे फाइनल सबमिट कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं सारा डिटेल्स यहाँ पे हो जाएगा। जो आपका पार्ट टू रहेगा ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का, वो आपको कैसे करना है तो उसके लिए यहाँ पे पूरी डिटेल्स आपको दी गई हैं। उसके बाद में उसका यहाँ पर आपको दिए गए हैं, आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेना है, अपना नेम फिलअप करना है, बाकी की डिटेल्स आपको यहाँ पे फिलअप करनी है, सारा यहाँ पर आपको दिए गए हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जिस जिस तरीके से यहाँ पे फिलअप किए है उस उस तरीके से आपको फिलअप कर लेना है। तो अपना यहाँ पे सिग्नेचर एंड आपके फ़ोटो अपलोड करनी है। उसके बाद आपका डिक्लेरेशन पे टिक कर देना है, आपको यहाँ पे कैप्चा जो है वो लिखना है एंड आपका यहाँ पे सेव कर देना है। उसके बाद आपका यहाँ पे सारा डिटेल्स जो है वो यहाँ पे फॉर्म जो है वो सेव हो जाएगा। उसके बाद जो आपको चालान के थ्रू अपनी पेमेंट करनी है वो अपनी पेमेंट कर लेनी है। उसकी लास्ट डेट सात आठ दो हज़ार सात नौ दो हज़ार इक्कीस रहेगी। तो सारे डिटेल्स आपको मैंने यहाँ पे बता दी हैं। उसके बाद भी आपको कोई प्रॉब्लम्स आती है तो आप मेरे को कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, और आज की वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। डेली ऐसी लेटेस्ट जॉब अपडेट आपको प्रोवाइड की जाती हैं इस चैनल पर ऑफिशियल नोटिस के साथ में। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye, take care.